कैंडल का चेहरे से तो बुलिश है, क्योंकि इसका बॉडी बहुत छोटा है, नीचे शेडो बहुत लंबा है। तो ये शेडो जब लॉन्ग है, इसका मतलब क्या है, प्राइस नीचे आया था, सेलर लोग लाए थे, लेकिन बायर लोग दोबारा प्राइस को ऊपर लेके चला गया, मतलब buyer kind of strength show किया, तो इसलिए ये एक बुलिश कैंडल है। लेकिन देखिए, कभी भी कोई भी ट्रेंड बनता है उसमें बेयरिश एंड बुलिश कैंडल अक्सर बनते रहते हैं। अब कोई एक कैंडल के लिए हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे आप ट्रेड ले लीजिए, क्योंकि बुलिश कैंडल है मतलब बाय सिग्नल आप दे सकते हैं, लेकिन मेजर जो ट्रेंड है ये डाउन है, तो डाउन ट्रेंड में बुलिश ट्रेड लेना कभी भी अच्छी बात नहीं है। तो यहाँ से अगर आप ट्रेंड कंटिन्यू होगा, इन केस होगा, तो it can give you very good risk reward return, okay. अगर वो नहीं होगा तो आपको छोटा मोटा कुछ प्रॉफिट देगा, अगर वो स्टॉप लॉस हिट कर जाएगा तो भी हो सकता है। तो स्टॉप लॉस हिट करने का चांस है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, ठीक है। मतलब आप मान लीजिए अगर हंड्रेड ट्रेड लेंगे उसमें चालीस से पचास ट्रेड आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। आप कोई भी सेटअप ट्राई कर लीजिए यही होगा, ठीक है, लेकिन इसमें रिस्क रिवार्ड हाई होगा। Hello friends, welcome to channel money invest talk, this is your friend Alamgir. और आज हम इस वीडियो में और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, जिसका टाइटल मैंने दिया लिसन व्हेन वॉल्यूम स्पीक्स। देखिए, VOLUME ANALYSIS के ऊपर मैंने काफ़ी सारा ऑलरेडी वीडियो बना के रखा, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, देख लीजिएगा। और इसका मतलब क्या है, लिसन मतलब आप सुनिए, जबकि वॉल्यूम बात करता है। तो आपको सुन के ये थोड़ी अजीब सा लगेगा कि वॉल्यूम किस तरह बात करेगा। लेकिन दोस्तों देखिए, हम लोग कैंडल एंड वॉल्यूम जो भी हम पढ़ते हैं, सीखते हैं, जानते हैं, उसका एक अपना लैंग्वेज में बात करने का तरीका है, जो हम लोग टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू सीखते हैं। तो इसलिए आज हम देखेंगे कि वॉल्यूम किस तरह एक्चुअली बात करते हैं, कौन सी लैंग्वेज में बात करता है और उसको आप किस तरह सुनेंगे, क्योंकि जब वॉल्यूम हमें बोल रहा है तब हमें सुनना चाहिए, इसका मतलब ये है। तो देखिए दोस्तों, वॉल्यूम के ऊपर बाकी भी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग के ऊपर वीडियो बनाया गया उसको भी आप देख लीजिएगा, ताकि आप इसको अच्छे से समझ पाए। तो हम लोग यहाँ पे देख लेते कि क्या-क्या हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो बेसिकली देखिए, इसमें हाउ टू रीड वॉल्यूम, इसके बारे में हम लोग थोड़ी बहुत देखेंगे, लेकिन इससे पहले इसको किस तरह रीड किया जाता है इसमें मैंने डिटेल वीडियो बनाया, उसको आप देख लीजिएगा। और किस तरह ट्रेंड का जो रिवर्सल, देखिए ट्रेंड तो चलता है, रिवर्स भी होता है, तो ये रिवर्सल को किस तरह आप पहचानेंगे, कैच करेंगे, उसको भी हम देखेंगे। और राइट एंट्री कब लिया जाता है, उसके लिए क्या स्टॉप लॉस रखा जाता है और कब एग्जिट किया जाता है, उसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते कि किस तरह वॉल्यूम एक्चुअली रीड करना चाहिए हमें, और वॉल्यूम रीड करने के टाइम क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखना चाहिए।
देखिए यहाँ पे एक बात कह देता हूँ, देखिए डाउन ट्रेंड can continue, मतलब आप ऐसा मान लीजिए कि किसी भी टाइप का ट्रेंड जब चलता है तो वो काफ़ी लंबा टाइम तक कंटिन्यू हो सकता है। It could be down trend and it could be up trend and nobody knows कि कब तक ये ट्रेंड चलेगा, चलता रहेगा। कभी-कभी देखेंगे कि ऑन मंथ तक चल रहा है, कभी-कभी सिक्स मंथ ऑन ईयर, कभी-कभी कई सालों तक चलता है, जैसे कि चार साल, पाँच साल, दस साल। तो कोई भी आपको बता नहीं सकता कि ट्रेंड कब तक चलेगा, चाहे ये डाउन ट्रेंड हो या चाहे वो अप ट्रेंड हो, किसी भी टाइम तक चल सकता है और वो केवल मात्र उस स्टॉक का जो नेचर है, फंडामेंटल है, उसी पे डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग एक डाउन ट्रेंड का सिचुएशन कंसीडर करेंगे और उसके साथ साथ वॉल्यूम को भी नोटिस करेंगे। देखिए यहाँ से प्राइस नीचे आया वॉल्यूम के साथ, फिर थोड़ी पुल बैक आया, मतलब अपवर्ड रिट्रेसमेंट आया, फिर दोबारा प्राइस नीचे आया। तो जब इस तरह प्राइस एक्शन बन रहा है तो अकॉर्डिंग टू डाउ थ्योरी, जिसके ऊपर वीडियो मैंने पहले ही बना के रखा, उसको आप देख लीजिएगा। डाउ थ्योरी का हिसाब से कहा जाता है कि ये डाउन ट्रेंड है, क्योंकि डाउ थ्योरी में जो डाउन ट्रेंड का डेफिनेशन है उसको आप जान लीजिएगा। इसको मैं यहाँ ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन मोटा-मोटा तौर पे देखिए प्राइस नीचे की तरफ भाग रहा है, ठीक है। इसी को डाउन ट्रेंड डिफाइन करने का डाउ थ्योरी में एक पर्टिकुलर तरीका है। तो बेसिकली ये है डाउन ट्रेंड, इसमें कोई डाउट हमारा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब डाउन ट्रेंड देखिए, मैंने क्या बोला कि ट्रेंड कैन कंटिन्यू, तो अभी अगर ये डाउन ट्रेंड है तो ये डाउन ट्रेंड भी कंटिन्यू हो सकता है। कब तक होगा ये किसी को भी नहीं पता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि डाउन ट्रेंड हमेशा हर कोई स्टॉक के लिए कंटिन्यू होता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए बट रिवर्सल कम्स ऑफन, क्योंकि डाउन ट्रेंड तो कंटिन्यू होता ही है, लेकिन काफ़ी सारा टाइम मेनी ऑकेशन और मतलब ऑफन ये होता है रिवर्सल। तो ट्रेंड इस तरह रिवर्स भी होता है, ये हम अक्सर देखते हैं अलग-अलग स्टॉक के केस में, मार्केट का केस में, तो ये होता है। तो अगर ये रिवर्सल को हम कैच कर पाएंगे तो वो हमारे लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट होगा एंट्री के लिए कि हम काफ़ी लोअर प्राइस में एंटर कर सकते हैं। और आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि आप ट्रेंड में जाने से पहले, मतलब शुरुआत में हम इसको कैच करेंगे। तो किस तरह इसको किया जाता है उसको हम देखते हैं। हमारा यहाँ पे पर्टिकुलर जो फोकस होगा इस वीडियो का वो होगा रिवर्सल को आप किस तरह ट्रेड करेंगे। अब डाउन ट्रेंड में वॉल्यूम का कॉम्बिनेशन में रिवर्सल को किस तरह ट्रेड करेंगे। और यहाँ पे देखिए वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, फिर डिक्रीज हो रहा है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। इसको मैंने काफ़ी अच्छा से एक वॉल्यूम का वीडियो में, जिसका लिंक आपको यहाँ पे दिख रहा है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने डिस्कस किया, उसको आप देख लीजिए अगर आप इस वीडियो को अच्छी तरह समझना चाहते हो तो, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कि प्राइस एक्शन किस तरह बन रहा है। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। मान लीजिए डाउन ट्रेंड हो रहा है, अब डाउन ट्रेंड यहाँ से होके यहाँ पे कंटिन्यू हो सकता है।
दूसरा क्या हो सकता है, यहाँ पे साइडवेज चल सकता है। तीसरा क्या हो सकता है, यहाँ पे थोड़ी आके ऊपर की तरफ चल सकता है। तो ये जो तीनों केस है, एक, दो और तीन, ये तीनों केस का बाहर ज़्यादा कुछ प्रोबेबिलिटी है नहीं। इन्हीं तीनों केसों में कोई एक को होना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन हमारा टारगेट क्या है, अगर वो डाउन ट्रेंड कंटिन्यू होता है तो हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे। साइडवेज में भी हमारा ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। हमारा इंटरेस्ट क्या है, जो रिवर्सल होता है अप ट्रेंड में जब स्टॉक जाते हैं उसमें, ठीक है। अगर आप शॉर्टिंग साइड का नहीं सोच रहा हो, अगर आप शॉर्ट कर रहे हो तो डाउन ट्रेंड में भी आपका इंटरेस्ट होना चाहिए एंड सिमिलर लॉजिक में। तो देखिए इसके बाद हम लोग देखते हैं कि प्राइस किस तरह मूवमेंट कर रहा है। अब देखिए प्राइस थोड़ी थोड़ी नीचे आ रहा है। हर कैंडल के साथ साथ वॉल्यूम को आप ऑब्जर्व कीजिए, ऑन एन एवरेज वॉल्यूम आ रहा है, ऐसा कुछ सिग्निफिकेंट वॉल्यूम अब तक चार्ट में नहीं बना। अभी देखिए यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक कैंडल बना जो काइंड ऑफ एक बुलिश कैंडल है, मतलब कैंडल का चेहरे से तो बुलिश है क्योंकि इसका बॉडी बहुत छोटा है, नीचे शेडो बहुत लंबा है। तो ये शेडो जब लॉन्ग है इसका मतलब क्या है, प्राइस नीचे आया था, सेलर लोग लाए थे, लेकिन बायर लोग दोबारा प्राइस को ऊपर लेके चला गया, मतलब buyer kind of strength show किया, तो इसलिए ये एक बुलिश कैंडल है। लेकिन देखिए कभी भी कोई भी ट्रेंड बनता है उसमें बेयरिश एंड बुलिश कैंडल अक्सर बनते रहते हैं। अब कोई एक कैंडल के लिए हम ये नहीं कर सकते कि यहाँ पे आप ट्रेड ले लीजिए, क्योंकि बुलिश कैंडल है मतलब बाय सिग्नल आप दे सकते, लेकिन मेजर जो ट्रेंड है ये डाउन है, तो डाउन ट्रेंड में बुलिश ट्रेड लेना कभी भी अच्छी बात नहीं है, ये आपका काइंड ऑफ थ्योरी का अगेंस्ट जाता है। तो इसलिए इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, बस ऑब्जर्व करेंगे कि चलो इसमें क्या होता है इसके बाद। तो इसके बाद जो प्राइस एक्शन बनेगा उसके ऊपर हम डिसीजन लेंगे कि इसमें क्या होना चाहिए और क्या होना होने का चांसेस है। तो अभी देखिए इसके बाद जो प्राइस मूवमेंट हुआ ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये फास्ट बुलिश कैंडल आया था, आप देखिए इसको नोट डाउन करते जाइए क्योंकि इसमें मैंने 8 से 10 पॉइंट बताऊंगा किस तरह मार्केट रिवर्स होता है और आपको कैंडल एंड वॉल्यूम को किस तरह कॉम्बाइन करके सपोर्ट रेजिस्टेंस को देख के आप इसमें एंट्री करेंगे। तो काफ़ी सारा पॉइंट आएगा, इसको नोट डाउन कीजिए। फर्स्ट पॉइंट तो एक बुलिश कैंडल आया, इसको नोट डाउन करेंगे लेकिन कुछ एक्शन नहीं लेंगे। Second point another bullish candle आया, इसको भी हम नोट डाउन करेंगे लेकिन कुछ एक्शन नहीं लेंगे। लेकिन जो थर्ड बुलिश कैंडल है इसको तो नोटिस करेंगे ही करेंगे, उसके साथ साथ हम लोग ये फोर्थ पॉइंट जो वॉल्यूम आया इसको हम ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि ये वॉल्यूम हमें जो दिख रहा है ये एवरेज वॉल्यूम का कहीं ऊपर है, 2-3 गुना वॉल्यूम है। और ये वॉल्यूम किसने बनाया, बायर ने या सेलर ने? तो इसको हम कहेंगे कि बायर्स वॉल्यूम। क्यों बोलेंगे बायर्स वॉल्यूम? क्योंकि वॉल्यूम बायर्स का या सेलर्स का समझने के लिए आपको जाना पड़ेगा वो जो उस वॉल्यूम में जो कैंडल बना उस कैंडल में। अब इस कैंडल में हमें क्या दिख रहा है कि इस कैंडल में हमें दिख रहा है कि प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ और यहाँ पे क्लोज हुआ। जब इस तरह ओपन एंड क्लोज हुआ तब आप क्या बोलेंगे कि यहाँ पे बायर लोग स्ट्रॉन्ग था, क्योंकि बायर लोग ऊपर जाके प्राइस को क्लोज किया तो बायर लोग स्ट्रॉन्ग था, यानी कि स्ट्रॉन्गर था कॉम्पैरेटिवली किसके साथ, सेलर का कंपैरिजन में वो स्ट्रॉन्ग था। तो बायर एंड सेलर का जो कॉम्बिनेशन है, जब वॉल्यूम के साथ लगा देंगे तो हमें पता चल रहा है कि दिस इज बायर्स वॉल्यूम. तो आपको समझ में आया होगा कि क्यों इसको बायर्स वॉल्यूम में बता रहा हूँ, ठीक है। अब बायर्स वॉल्यूम के साथ साथ हमें ऑलरेडी दो तीन पॉइंट मिल गया कि यहाँ पे एक बाइंग स्ट्रेंथ तो शो कर रहा है। इसका मतलब क्या है, हम यहाँ पे बाय कर लेंगे? नहीं दोस्तों, ये बाय करने का टाइम अभी भी नहीं हुआ। हर सेटअप में बाय करने के लिए एक टाइम होता है, एक एग्जीक्यूशन पॉइंट होता है, प्राइस लेवल होता है, कॉन्फर्मेशन होता है। जो चीज़ अभी तक आया नहीं, हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम लोग देख लेते कि किस तरह प्राइस मूवमेंट आगे जाके हो रहा है। देखिए यहाँ पे तो एक स्विंग लो बनाया, उसके बाद यहाँ पे आके प्राइस पे रिवर्स हो रहा है। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ नोट करने वाला है, क्योंकि मार्केट रिवर्स तो हो रहा है, ये तो होते रहते हैं, लेकिन कहाँ से हो रहा है दैट मैटर्स. क्योंकि जब यहाँ से पॉइंट में घुमा तो एक तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे एक सपोर्ट होने का चांसेस है, एक कॉन्जिक्यूटिव दो तीन बुलिश कैंडल और उसके साथ वॉल्यूम आने के कारण। लेकिन अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ये कैंडल बना, ये क्या है दोस्तों, ये बेयरिश कैंडल है। अब बेयरिश कैंडल क्यों बता रहा हूँ मैं, मैं देखिए ये शूटिंग स्टार कैंडल है, ठीक है। ये शूटिंग स्टार के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया, उसको आप देख लीजिएगा। शूटिंग स्टार कैंडल अपने आप बेयरिश होता है, इसका कलर चाहे क्यों ना ग्रीन हो, ठीक है। ये ग्रीन तो नहीं है, ये चार्ट में मैं क्या लिखा, सायन कलर दिया, ठीक है। सायन मतलब बुलिश कैंडल है। तो एनीवे यहाँ पे जो ऊपर आपको शेडो दिख रहा है, ये आपको बोल रहा है कि ये बेयरिश है। लेकिन दोस्तों ये बेयरिश होने के साथ साथ आप इसको भी देखिए, ये जो प्रीवियस हाई था उसको इसने टच किया, that is itself bullish signal, ठीक है। जब बेयरिश पुराना जो हाई को अगर कोई स्विंग मतलब डाउन ट्रेंड में जाके टच कर रहा है तो वो काइंड ऑफ बेयरिश सेंटीमेंट को फोरकास्ट करते हैं, क्योंकि आप देखिए उससे पहले ये कभी प्रीवियस हाई को टच नहीं किया, ये एक कारण है, लेकिन यहाँ पे आके किया। दूसरा बात, ये जो स्विंग लो बना था ये पिछला लो से काफ़ी नीचे था, लेकिन यहाँ पे जो स्विंग लो बना ये पिछला लो से बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गया, उसके साथ साथ पिछला जो हाई है उसको भी टच कर गया। इसका मतलब क्या है दोस्तों, कुछ बायर लोग हैं जो प्राइस को ऊपर ले जाने का कोशिश कर रहे हैं। कोशिश करना मतलब ये नहीं कि वो लेके जाएगा ही जाएगा, हो सकता है वो जाएगा, हो सकता है वो नहीं जाएगा। इसलिए हम लोग जब तक कंफर्मेशन नहीं आ रहा है हम ट्रेड नहीं लेते और इसमें हम केवल मात्र वेट करेंगे, ठीक है। तो आप भी यहाँ पे देखते रहिए क्या हो रहा है। उसके बाद देखिए एक रिट्रेसमेंट आया अगेन, अगर अभी हो सकता है ये नीचे आ जाए, हो सकता है यहाँ से बाउंस बैक हो, लेकिन केस जो भी है आपको हमेशा मार्केट में न्यूट्रल होके देखना पड़ेगा कि क्या हो रहा है। इसके बाद देखिए अगेन यहाँ पे एक बुलिश कैंडल आया और यहाँ पे एक बड़ा वॉल्यूम सेकेंड टाइम आया। ये मेरे लिए अगेन अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पिछला जो लो था उस लो को इस स्विंग ने ब्रेक नहीं किया। इसका मतलब यहाँ पे सेंटीमेंट जो है ये ज़्यादा बेयरिश नहीं है, ओवरऑल ट्रेंड बेयरिश है, लेकिन यहाँ पे जो सेंटीमेंट प्रेजेंट सेंटीमेंट शो कर रहा है ज़्यादा बेयरिश नहीं है, उल्टा आप इसको बुलिश कह सकते हैं। क्योंकि ये जो कैंडल है, ये कैंडल का लेंथ देखिए, यहाँ का जो अब तक जो एवरेज कैंडल है इससे ज़्यादा है। अब इतना बड़ा कैंडल जो बना वो भी बुलिश कैंडल बना, तो बुलिश सेंटीमेंट शो कर रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पे एक सपोर्ट क्रिएट किया जिसको उसने ब्रेक नहीं किया। अभी आगे जाके देखना है कि यहाँ आके अगेन ब्रेक करता है या ऊपर जाता है या साइड में जाता है, लेकिन जो भी है हमें न्यूट्रल होके देखना है। और उसके साथ साथ ये कैंडल जो भी हुआ उसके बाद ये कैंडल थोड़ी छोटा है, लेकिन इसके साथ वॉल्यूम को देखिए ये काफ़ी बड़ा है। और ये क्या है, buying volume again same logic, जिस कारण से इसको मैं बाइंग वॉल्यूम बोला ये भी सेम लॉजिक में ये बाइंग वॉल्यूम है। तो सेकेंड टाइम हमें बाइंग वॉल्यूम आया, सपोर्ट क्रिएशन हुआ, सपोर्ट को रेस्पेक्ट किया, रेजिस्टेंस को हीट किया और काफ़ी बुलिश कैंडल के साथ प्राइस मूव कर रहा है। चलिए अभी जाके देखते हैं कि आगे जाके क्या होता है। इसके बाद देखिए हम फॉलो कर रहे हैं कैंडल एंड वॉल्यूम। हर कैंडल एंड वॉल्यूम को आप कॉन्जिक्यूटिवली देखिए। इसके बाद और एक कैंडल आया जो बुलिश है और उसके साथ वॉल्यूम भी सिग्निफिकेंट है। तो इस तरह आते रहेंगे, कभी-कभी आएंगे कभी-कभी नहीं आएंगे, लेकिन हम लोग इसको सुनते जा रहे हैं क्योंकि हमें वॉल्यूम क्या कह रहा है दोस्तों, वॉल्यूम कह रहा है कि भाई यहाँ पे कोई बायर है जो बाय कर रहा है, तो आप अगर चाहो तो इसमें बाय करने के लिए सोच सकते हो, नहीं तो आप थोड़ी वेट करो कि जो भी बायर खरीद रहा है वो करना क्या चाहते हैं। इसलिए यहाँ पे भी वॉल्यूम हमें चिल्ला के कुछ बोलना चाह रहा है, यहाँ पे भी वॉल्यूम कुछ बोलना चाह रहा है, यहाँ पे और एक बड़ा वॉल्यूम दिख रहा है, लेकिन इसका कलर है दोस्तों रेड। रेड मतलब हमें क्या पता है आज तक, रेड का मतलब हमें ये पता है कि ये बेयरिश। लेकिन आप यहाँ पे देख लीजिए कि दोस्तों इसको मैं बेयरिश नहीं कहूँगा, बेयरिश कहूँगा तो ये गलत होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा वॉल्यूम आया लेकिन प्राइस का एक्टिविटी देखिए, ऐसा नहीं कि वो नीचे आके क्लोज हुआ। प्राइस क्या क्या, प्राइस इस लेवल से थोड़ी नीचे तो आया था, लेकिन बाद में वो ऊपर चले जाया और ऊपर जाके क्लोज हुआ, हालांकि यहाँ पे हुआ, ठीक है। तो मतलब प्राइस नीचे पुश होने का कोशिश तो किसी ने किया, किसने किया होगा, ऑफकोर्स सेलर ने किया होगा, लेकिन यहाँ पे बायर लोग इतना स्ट्रांग है कि वो प्राइस को नीचे रखने नहीं दिया, वो दोबारा बाय करके ऊपर लेके चला गया। तो ओवरऑल ये जो रेड कैंडल का कलर आपको दिख रहा है, इसको आप चाहे बेयरिश बोल सकते हो, लेकिन इसको जब मैं वॉल्यूम को साथ कंबाइन कर दूं तो ये मेरे लिए आइदर अगर आप बहुत ज़्यादा न्यूट्रल हो तो इसको आप न्यूट्रल कहिए, ये ना बेयरिश ना बुलिश, लेकिन मेरे लिए ये काइंड ऑफ बुलिश, क्योंकि अभी जो रिसेंट ट्रेंड है साइडवेज, इसमें जो सपोर्ट है, इसमें जो रेजिस्टेंस हिट कर रहा है और उससे पहले जो वॉल्यूम आया उसका अलाइनमेंट में जो सेंटिमेंट बन रहा है उसको मैं कहूँगा, तो इसलिए ये मेरे लिए बुलिश है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ से प्राइस किस तरह मूव करता है उसको हम देखते हैं। तो इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे प्राइस किस तरह मूव हो रहा है। उससे पहले आप और एक बार देख लीजिए कि यहाँ पे भी जाके उसने रेजिस्टेंस को हिट किया। तो तीनों बार जब कॉन्सिक्यूटिव रेजिस्टेंस को हिट किया तो हमें पता ही चल रहा है कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है। तो चलिए हम इस रेजिस्टेंस जोन को यहाँ पे ड्रॉ कर देते, क्योंकि ड्रॉ करेंगे तो ये हमें दिखता रहेगा और हमें एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा कि किस तरह रेजिस्टेंस काम करता है। तो यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस ड्रॉ किया हमने, और ये ड्रॉ करने का तरीका है कि पिछला जितना भी आप हाइज को टच करा सकते हो, ये जोन के बेल्ट के अंदर रख सकते हो, आप उसको रख लो, शेडो एंड क्लोजिंग प्राइस उसको रख लो। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर देखूंगा तो this is a well established resistance. मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये वेल एस्टैब्लिश्ड रेजिस्टेंस, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे तीनों बार इसको टच किया, ऐसा नहीं कि एक दो हम हाई लेके रेजिस्टेंस ड्रॉ कर दिया, तीन तीन बार वहां से प्राइस रिवर्स हुआ। जब यहाँ से प्राइस बार बार रिवर्स हो रहा है तो हमें क्या बताता है कि ये रेजिस्टेंस जोन में सेलर लोग बैठे हैं। जब भी ये प्राइस इस जोन पे आ रहा है वो सेलिंग को स्टार्ट कर रहा है। जब भी यहाँ पे आया था वो सेलिंग किए थे, जब भी यहाँ पे आया था वो सेलिंग किया था। तो यहाँ पे जो सेलर लोग बैठे हैं वो उतना वीक नहीं है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सेलर है। अगर अभी इस प्राइस को कोई चाहे कि इसको हम ऊपर लेके जाएंगे तो उनको क्या करना पड़ेगा, ये जो सेलर बैठे हैं ना वो जितना भी सेल करेंगे उसको आपको बाय करके फिर आप ऊपर लेके जा सकते हो, अदरवाइज ऊपर ले जाना is not a possible, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे धीरे धीरे कि किस तरह एक्टिविटी होता है, लेकिन ये तो आपको कन्फर्म हो गया कि रेजिस्टेंस यहाँ पे एक स्ट्रांग बन गया, मतलब एक एस्टैब्लिश हो गया। उसके बाद चलिए हम देखते हैं कि वॉल्यूम एंड कैंडल हमें क्या बोल रहा है, हम उसको सुनना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए एक काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बन रहा है। यहाँ पे देखिए तीनों एक ग्रीन कैंडल बना, जो ग्रीन कैंडल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक के बाद एक जो ग्रीन कैंडल बना उसमें देखिए ये वॉल्यूम का इंक्रीज को देखिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि केवल बुलिश कैंडल बन रहा है, उसके साथ साथ ये जो बुलिश वॉल्यूम बना उसको भी आप देखते रहिए। कैंडल को अगर वॉल्यूम कंफर्म करते हैं तो that is excellent, मतलब इतना ज़्यादा कंफर्म है कि आप उसमें एक्चुअली कुछ ओपिनियन दे सकते हो। और दूसरा चीज़ हमें क्या देखे, यहाँ से फोर्थ टाइम एक बाउंस बैक आया, ये बाउंस बैक के बाद यहाँ पे क्या होता है वो हम देखते, ठीक है। बाउंस बैक के साथ साथ हम लोग और एक चीज़ देख लेते। देखिए यहाँ पे ये जो स्विंग बना ना, ये पिछला लो को टच नहीं किया, मतलब यहाँ पे बायर लोगों का जो एक्टिविटी है ये आपको हर चीज़ एक्सप्लेन करके बता रहा है कि यहाँ पे बायर तो है। तो ये वॉल्यूम मुझे बता रहा है बायर है, ये वॉल्यूम मुझे बता रहा है ये कैंडल के साथ कि यहाँ पे बायर है, ये वॉल्यूम मुझे चिल्ला के बोल रहा है बायर है, ये तो शुरू ही किया था। और हर कैंडल भी बता रहा है। ये जो पिछला जो लो को टच ना करना मतलब क्यों होता है कि सेलर लोगों के पास सेलिंग स्ट्रेंथ कम हो गया, वो ज़्यादा सेल नहीं कर पा रहे।
दूसरा, बायर लोगों के पास इतना बाइंग कैपेसिटी है कि वो बार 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 वो रेजिस्टेंस को हीट कर रहे हैं, ठीक है। रेजिस्टेंस को हीट करने का मतलब ये है कि वो ऊपर की तरफ तोड़ने का कोशिश कर रहे हैं। जब वो तोड़ देगा तभी ब्रेकआउट आता है। जब वो ब्रेक करना एक्चुअली उनके लिए इजी हो जाता है जब सेलर वीक हो जाते हैं। तो इसमें दो टाइप का इन टर्म्स ऑफ सेलर का वीकनेस से आप बोल सकते हो कि यहाँ पे एक बुलिश सेंटिमेंट है। इन टर्म्स ऑफ बायर का बुलिशनेस से आप बता सकते हो कि यहाँ पे बायर बुलिश है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं किस तरह प्राइस एक्शन बन रहा है, क्योंकि जब तक अभी भी देखिए मैं इतना कुछ बता रहा हूँ कि यहाँ पे ये ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है बुलिश सेंटिमेंट, इसका मतलब कि आप यहाँ पे एंट्री कर जाएंगे, नहीं, एंट्री का सिग्नल अभी भी नहीं आया दोस्तों। जब तक एंट्री का सिग्नल नहीं आ रहा है तब तक इसमें एंट्री नहीं करना है, क्योंकि as per rule according to मतलब आपका सिस्टम ही आपको काम करना है। ये मैं अपने आप एक सिस्टम को डिफाइन कर रहा हूँ जिसको लेके मैं खुद भी ट्रेड करता हूँ, और आप लोग में जो भी मेरा चैनल के साथ जुड़ा हुआ है, चैनल का नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा लाइव पोर्टफोलियो का लिंक दिया हुआ है, उस पर आप देख सकते हो। हर स्टॉक को आप खोल के देखिए, मोस्ट ऑफ द स्टॉक का पैटर्न इस तरह दिखेगा। इसमें मैं खुद ही ट्रेड करता हूँ, तो ये मेरे लिए एक अच्छा ट्रेडिंग सिस्टम है, इसका एक्यूरेसी काफ़ी हाई है। इसके बाद कैंडल एंड वॉल्यूम को आप देखते रहिए, हर कैंडल वॉल्यूम को आपको सुनना पड़ेगा, वो क्या बोल रहा है रीड करना पड़ेगा। देखिए वो फिफ्थ टाइम वो रेजिस्टेंस को हिट किया और रेजिस्टेंस को हिट करने के बाद देखिए यहाँ पे वो कंसोलिडेट होने लगा। यहाँ पे जब वो कंसोलिडेट हो रहा है तब देखिए प्राइस नीचे आना बंद कर दिया। यहाँ से थोड़ी आया था लेकिन यहाँ से और आना बंद कर दिया। इसका मतलब क्या है दोस्तों, वो इस रेजिस्टेंस जोन पे वो रुक गया प्राइस। जब इस तरह रेजिस्टेंस जोन पे वो कंसोलिडेट हो रहा है, इसका मतलब वो काइंड ऑफ प्रिपरेशन ले रहा है कि ऊपर की तरफ ब्रेक कर रहा है। एटलीस्ट आप ये कह सकते हो ये ट्राई कर रहा है ब्रेकआउट करने का। आप ट्राई करने का मतलब होगा ऐसा तो है नहीं, ट्राई करने के मतलब ये भी हो सकता है वो सक्सेसफुल हो सकता है और ये भी हो सकता है कि वो फेल हो जाएगा। अब कब फेल होगा और कब सक्सेसफुल होगा वो भी जानने वाली चीज़ है, क्योंकि जब फेल होगा तब आपको क्लियर बता देगा कि प्राइस नीचे की तरफ मूव करने लगेगा, ये हाई ये हाई ये हाई को टच करने आ जाएगा। अगर वो सक्सेसफुल होने का चांसेस है तो प्राइस यहाँ पे होल्ड करेगा एंड अप साइड ब्रेक करेगा। तो हम अभी भी एंट्री नहीं करेंगे, हम बस यहाँ पे देख रहा हूँ, ऑब्जर्वर हूँ, ठीक है। अभी तक हम लोग एंट्री नहीं किया। हम लोग कब एंट्री करेंगे? कॉन्फर्मेशन पे एंट्री करेंगे। कॉन्फर्मेशन किसको बोलते हैं? जब ब्रेकआउट होगा, ठीक है, अपसाइड रेजिस्टेंस को वो ब्रेक करेगा। अगर वो रेजिस्टेंस को आप अगर पूछेंगे कभी अगर ब्रेक नहीं किया, नीचे आ गया तो नीचे आया तो क्या हुआ, कुछ मत कीजिए, बस बैठे रहिए, दूसरा स्टॉक को ढूंढिए, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग देखते कि कंसोलिडेशन पे टाइम पे भी यहाँ पे वॉल्यूम है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो वॉल्यूम है ये आपके लिए कॉन्फर्मेशन के तरह काम कर सकता है अगर आप एक्सपीरियंस ट्रेडर हो।
ऐसा नहीं कि मैं नए लोगों के लिए बोल रहा हूँ। ये जो candle hammer candle hammer candle के ऊपर मैंने वीडियो बनाया जिसका लिंक आपको यहाँ पे दिख रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिए। उसके साथ अगर वॉल्यूम को आप जोड़ देंगे, जो इतना बड़ा वॉल्यूम आपको दिख रहा है कि इस चार्ट में अब तक इतना वॉल्यूम नहीं आया और एक कैंडल के साथ दे बना जो कि कंसोलिडेशन रेंज में बन रहा है, तो ये काइंड ऑफ एक अच्छा खासा मतलब 70% कन्फर्मेशन कह सकते कि जो भी एक्सपीरियंस ट्रेडर है वो नेक्स्ट डे यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं बेस्ड ऑन this. Either आप अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर है तो यहाँ पे स्टॉप लॉस रखिए, नहीं तो आप यहाँ पे स्टॉप लॉस रखिए, लेकिन यहाँ पे ट्रेड लेना मतलब पॉसिबल है, ऐसा नहीं कि इम्पॉसिबल है। मैं खुद लेता हूँ कभी-कभी, लेकिन ये हर किसी के लिए रिकमेंडेड नहीं है। जिसका मार्केट में स्टॉप लॉस लेने का आदत है, जिसको एक्सपीरियंस है, वही यहाँ पे ले पाएंगे, ठीक है। इसके बाद मान लीजिए जब वो ब्रेकआउट होगा, कभी ना कभी तो ब्रेकआउट होगा, finally breakout came here, okay. जब ब्रेकआउट यहाँ पे आ गया, देखिए ऊपर आके प्राइस क्लोज हुआ, मतलब आपके लिए ये कंफर्म हो गया कि अभी ब्रेकआउट हो गया, आप चाहो तो इसमें एंट्री कर सकते हो। उसके आगे बड़ा बड़ा दो वॉल्यूम भी है, और ये ब्रेकआउट किसके साथ हुआ, हाई वॉल्यूम के साथ हुआ। कोई भी ब्रेकआउट सक्सेसफुल होगा कि नहीं होगा उसका जज करने का तरीका है कि उसको वॉल्यूम को देखिए। अगर वो ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट होता है तो वेरी वेरी हाई चांस कि वो सक्सेसफुल होगा, ठीक है। अगर लो वॉल्यूम के साथ वो ब्रेकआउट हो रहा है तो फेलियर रेट थोड़ी ज़्यादा होगा, वो फेल होने का हाई प्रोबेबिलिटी है। तो इस तरह आप successful breakout and fail failure prone जो ब्रेकआउट है, जो फेल होने का चांसेस है, उसको आप मतलब फिल्टर कर सकते हो। इसके बाद हम लोग कहाँ एंट्री करेंगे, ये हो गया आपका एंट्री प्राइस। आइदर इस कैंडल का एंट्री मतलब क्लोजिंग प्राइस और नेक्स्ट डे कैंडल का ओपनिंग प्राइस या नेक्स्ट कैंडल का ओपन प्राइस। अगर आप मान लो कि ये 10 मिनट चार्ट में कर रहे हो, एक घंटे का चार्ट में कर रहे हो, मैं बता देता हूँ ये एक मिनट से लेके ऑन मंथ तक, ऑन साल तक आप किसी भी चार्ट में कर सकते हो। ये म्यूचुअल फंड में कर सकते हो, ईटीएफ में कर सकते हो, ये इंडियन मार्केट में कर सकते हो, बांग्लादेशी मार्केट में कर सकते हो, यूएसए मार्केट, यूके मार्केट, कहीं पे भी दुनिया का किसी भी मार्केट में आप क्रिप्टो में चाहे चले जाओ, फ्यूचर ऑप्शन इंडेक्स किसी में भी चले जाओ, स्टॉक में, इक्विटी, हर जगह ये इक्वली एप्लीकेबल होगा, क्योंकि ये है एकदम बेसिक प्राइस एक्शन, मतलब इकोनॉमी या साइकोलॉजी के ऊपर बेस करके बेसिक प्राइस एक्शन एनालिसिस हम कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे कोई इंडिकेटर आपको दिख रहा है क्या? इसमें कुछ भी इंडिकेटर है नहीं, इसमें कोई भी आर एस आई नहीं है, एम एस सी डी नहीं है, मूविंग एवरेज की नहीं, कुछ नहीं है, बस कैंडल एंड वॉल्यूम है। उसी का बेसिस पे आप जज कर रहे हो हर टाइप का candle by candle, volume by volume, ठीक है। हम वॉल्यूम को सुन रहे हैं कि वॉल्यूम हमें क्या बोल रहा है, वॉल्यूम हमें बाय बोल रहा है या सेल बोल रहा है, जो भी यहाँ पे बाय कर रहा है। अभी आप पूछेंगे यहाँ पे कौन बाय कर रहा है, वॉल्यूम का वीडियो में मैंने ऑलरेडी डिस्क्राइब किया।
या फिर जो भी बाय कर रहे हैं, बाय करने का मतलब क्या है, ये F I I D I I mutual fund कोई बाय करेगा, अदरवाइज इतना बड़ा वॉल्यूम तो रिटेलर का है नहीं। जो भी बाय कर रहे हैं उनको वो क्यों बाय कर रहा है, डाउन ट्रेंड में है। अब देखिए टेक्निकल एनालिस्ट तो डाउन ट्रेंड में बाय नहीं करता है अगर वो बेवकूफ़ नहीं है, नहीं तो टेक्निकल एनालिसिस जानता नहीं है या उनका ट्रेडिंग सेटअप ही अलग है, ठीक है। उनके लिए टेक्निकल एनालिसिस का डेफिनेशन ही अलग है। हो सकता है मैं किसी को ऑफेंड करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, लोगों का अलग अलग स्टाइल हो सकता है, लेकिन बात है कि most of the time technical analysis में बाय नहीं करेंगे। फंडामेंटल एनालिस्ट क्या देखेंगे, प्राइस जहाँ पे है ये काफ़ी चीप प्राइस है बेस्ड ऑन कंपनी वैल्यूएशन। क्योंकि मान लीजिए एक्स वाई जी जो भी कंपनी है वो उनको लोग उनका बैलेंस शीट देखेंगे, उनका फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट देखेंगे, तो उसका हिसाब से उनको लगेगा कि ये स्टॉक का जितना भी प्राइस होना चाहिए उतना है नहीं, काफ़ी चीप है तो चलो खरीदते, ये इन फ्यूचर प्रॉफिटेबिलिटी है तो खरीदते रहेंगे, या फिर जो भी सेल करेंगे उसको खरीदेंगे तो प्राइस ऊपर जाएंगे, ठीक है। अब ये प्राइस ऊपर कब गया, जब यहाँ का सारे सेलर को जितना भी बेचना था उसको खरीद लिया गया, तभी प्राइस ब्रेकआउट पॉसिबल है, otherwise it is impossible to breakout. Okay, तो जब ब्रेकआउट हो गया उसके बाद अब एंट्री कीजिए। लेकिन आप यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिए, entry is the easiest part in trading या इन्वेस्टिंग, आप जो भी कहिए, सबसे ज्यादा इजी पार्ट है एंट्री, क्योंकि आपका अकाउंट में पैसा है, बस खरीद लो, आप एंट्री कर गए। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एसएल कहाँ रखेंगे। तो बिना एसएल में ट्रेड करना एक टाइप का पाप है, मैं आपको कई बार बोल चुका। तो मैं पर्सनली बिना एसएल में ट्रेड नहीं करता हूँ। तो इस केस में अगर मैं एसएल रखूँ तो मेरा फर्स्ट एसएल होगा ए लेवल। क्या लॉजिक है दोस्तों? क्योंकि अकॉर्डिंग टू डाउ थ्योरी अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करना चाहिए, अगर कर रहा है तो डाउ थ्योरी का हिसाब से वो अप ट्रेंड में नहीं है। तो अगर ये स्टॉक अप ट्रेंड में मूव कर रहा है ब्रेकआउट के बाद, तो पिछला जो लो है उसको टच नहीं करना चाहिए या ब्रेक नहीं करना चाहिए। इसलिए हम क्या करेंगे, जो लो से थोड़ी सी नीचे, ओनली आफ्टर फ्यू पॉइंट्स, में भी पाँच रुपया नीचे आप इसमें या फाइव, अ, पॉइंट्स नीचे, आप जो भी आपका कंफर्ट जोन है उस हिसाब से थोड़ी सी नीचे स्टॉप लॉस दे दीजिए। ये काइंड ऑफ जो स्विंग ट्रेडर है, शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेडर है मेरे जैसे, उनके लिए सही है। अगर आप लॉन्ग टर्म टेक्निकल इन्वेस्टर हो, ठीक है, ये मेरे लिए नया टर्म है टेक्निकल इन्वेस्टर, लेकिन आपका होराइजन थोड़ी लंबा है, आप वीकली चार्ट में कर रहे हो, तो आपको यहाँ पे नहीं रखना चाहिए स्टॉप लॉस। आपके लिए सेकेंड जो स्विंग है या थोड़ी सेफर डिस्टेंस में जाके आप उसको लगा दीजिए, क्योंकि आपका थोड़ी स्टॉप लॉस जरूर दूर होगा लेकिन हीट होने का चांसेस कम होगा। क्योंकि दोस्तों देखिए, हर स्टॉक का एक वोलाटिलिटी होता है। कभी-कभी ये होता है स्टॉप लॉस जब क्लोज होता है तो स्टॉक यहाँ पे जब ऐसा मूव करके ऊपर जाता है तो ये वोलाटिलिटी में आपका स्टॉप लॉस हिट कर जाता है, आप आउट हो जाते हैं, उसके बाद स्टॉक मूव करता है। लेकिन आपका शॉर्ट टर्म है तो आप ज़्यादा तो रिस्क नहीं ले सकते, आपको लेना ही पड़ेगा, ये आपको टॉलरेट करना ही पड़ेगा, ये झेलना बिना कोई उपाय है नहीं। लेकिन आप अगर टेक्निकल इन्वेस्टर हो, आपका होराइजन अगर लंबा है, छः महीना, एक साल, दो साल, चार साल, तो आप थोड़ी दूर जा सकते हो ताकि ये वोलाटिलिटी आपका स्टॉप लॉस को हिट ना कर पाए, ठीक है। इसको अवॉइड करने के लिए आपको स्टॉप लॉस थोड़ी दूर रखना पड़ेगा। तो आपका एंट्री हो गया, स्टॉप लॉस हो गया। अभी देखिए इसके बाद आप कॉल देख के एंट्री ले लिए और स्टॉप घूम के आके स्टॉप लॉस हिट कर गया। आप तो मुझे गाली देंगे दोस्तों, ऐसा इसमें प्रोबेबिलिटी हाई है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप खरीदिए तो ऊपर ही जाएगा, ये आपको कोई नहीं कह सकता है। यहाँ से तीन टाइप का चांसेस है, हो सकता है ये फॉल से नीचे आके स्टॉप लॉस हिट कर दे और डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हो, ये चांसेस है। हो सकता है यहाँ पे और टाइम बिताए और उसके बाद नीचे आ, या हो सकता है यहाँ से डायरेक्ट ऊपर जाए, टाइम बिता के ऊपर जाइए। ये जो दो तीन टाइप का कैटेगरी है, इसका हर चीज होने का प्रोबेबिलिटी है। इसमें चांसेस है कि 50 टू 60 परसेंट आपका एक्यूरेसी होगा कि यहाँ से ये ऊपर जाएगा, ठीक है। और उसमें दोस्तों जो रिस्क रिवार्ड होगा ना, बिलीव मी रिस्क रिवार्ड काफ़ी हाई है, मिनिमम फोर एक्स तो होगा और मैक्सिमम टेन एक्स तक ये जा सकता है। मतलब रिस्क रिवार्ड ये एक्स मतलब ये नहीं कि आपका कैपिटल का चार गुना हो गया। आप अगर दस रुपया रिस्क लिए हो तो चालीस रुपया प्रॉफिट होने का चांसेस है। मतलब रिस्क रिवार्ड में कह रहा हूँ ये हो सकता है four x to ten x. ये काफ़ी हाई रिस्क रिवार्ड क्यों है दोस्तों? क्योंकि देखिए ट्रेंड क्या था मार्केट में, मार्केट में ट्रेंड था डाउन, ठीक है। ट्रेंड हो, डाउन होने के बाद मार्केट अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो रहा है। जब कन्वर्ट हो रहा है तभी आप एंट्री कर रहे हो। एग्जैक्टली जब कन्वर्जन ट्रांजिशन पीरियड में आप एंटर कर रहे हो, आप काफ़ी अच्छा रिस्क रिवार्ड में छोटा स्टॉप लॉस में आप एंटर कर रहे हो। तो यहाँ से अगर आप ट्रेंड कंटिन्यू होगा, इन केस होगा, तो it can give you very good risk reward return, okay. अगर वो नहीं होगा तो आपको छोटा मोटा कुछ प्रॉफिट देगा। अगर वो स्टॉप लॉस हिट कर जाएगा तो भी हो सकता है। तो स्टॉप लॉस हिट करने का चांस है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, ठीक है। मतलब आप मान लीजिए अगर हंड्रेड ट्रेड लेंगे उसमें चालीस से पचास ट्रेड आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। आप कोई भी सेटअप ट्राई कर लीजिए यही होगा, ठीक है। लेकिन इसमें रिस्क रिवार्ड हाई होगा, ओके। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको जरूर आप बैक टेस्ट करके देखिए और इसको आप प्रैक्टिस कीजिए, तब आप इसमें देखिए कि ये सही है या गलत है। इसके बाद मोस्ट ऑफ द टाइम मतलब 50 टू 60 परसेंट टाइम आप देखेंगे कि प्राइस इस तरह अप साइड मूव कर रहा है और इसका रिस्क रिवार्ड तो मैंने आपको बता ही दिया। तो दोस्तों ये अपने आप एक ट्रेडिंग सेटअप है, जिस सेटअप में मैं खुद ट्रेड करता हूँ, इसमें नो डाउट मैं खुद ट्रेड करता हूँ। मेरा लाइव पोर्टफोलियो का लिंक में जाके आप स्टॉक को देख सकते हैं ये ट्रेड, और कभी-कभी मैं जो स्टॉक एनालिसिस करता हूँ उसमें भी मैं दिखाता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि ट्रेंड किस तरह रिवर्स होता है और रिवर्स में लो रिस्क एंट्री आप किस तरह लेंगे और वॉल्यूम जो बोलना चाहते हो उसको आप किस तरह सुनेंगे, इनफैक्ट कैंडल को भी आप किस तरह सुनेंगे, वॉल्यूम एंड कैंडल दोनों को ही सुनना है। तो एक्चुअली सही स्टेटमेंट तो ये होगा।
कि listen when candle and volume both speak, right. तो आप उसको सुनिए, देखिए, ट्रेड लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ क्वेश्चन हो तो कमेंट करके बताइए। हमारा नीचे हर टाइप का टेलीग्राम WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, आप उसमें जुड़ सकते हो, और नीचे हमारा कोर्सेज का लिंक दिया हुआ है, आप चेकआउट कर सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.